अब हम स्टार्ट करेंगे टॉपिक एवरेज पोटेंशियल एनर्जी तो एवरेज काइनेटिक एनर्जी वाले टॉपिक में आप कुछ चीज़ा सीख चुके हो जैसे यू का जन्रल फॉर्मूला क्या होता है हाफ एम उमेगा स्क्वेर वाइ क्या डेरिवेशन में ये फॉर्मूला काम आएगा नई किसके टर्म्स में होना चाहिए टाइम के टर्म्स में तो वाइ कैसे हटाते है अभी भी आप लोग ऐसा लग रहा खापी के नहीं आते हूं जब उपर आओ नीचे बेटा गुलगप्पे खा लिया करो करपानी सुरू हो जाएगी हाफ एम उमेगा स्कूरे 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 स्कूर उमेगा टी वाइ की जगे जी आएगा कि एक लिए रहे नाव बताएगे एवरेज का फॉर्मूला वन बाइटी इंटीग्रेशन जीरो से टी जिसका एवरेज निकालना वो इस इट ओके अब यू की वैल्यू तो यू एवरेज वन बाइटी जीरो से टी यू की जगे है खीक है कौन कौन जिस्ते जार है बिन बुलाए है निकाल बाहर करू क्यों आए एम उमेगा स्क्वेर ए स्क्वेर बाइ टू टी कौन बचा अंदर समस्या हो गई स्क्वेर का इंटीग्रेशन नहीं होता ऐसे केस में कौस्टू थीटा के फॉर्मूले लगते हैं कौस्टू थीटा का वो फॉर्मूला जिसमें साइन स्क्वेर थीटा आता हूँ अगर नहीं मालूम तो याद करो कौस्टू थीटा इक्वल वन माइनस तू साइन स्क्वेर थीटा ओता है कौस्टू थीटा का फॉर्मूला साइन के चम से तो sin square theta निकारने के लिए सबसे पहले तो इसे यहाँ लाओ इसे यहाँ ले जाओ sin square theta क्या हो जाएगा 1 minus cos 2 theta by तो भी तो नीचे आएगा ठीक यानि sin square omega t क्या होगा 1 minus cos 2 omega t by यह value उठा कि यहाँ चिपकाई में कितना clear हो रहा है किसे note कर लिया अब हम sin square omega t की जगे रखेंगे 1 minus cos 2 omega t by 2 2 2 2 2 2 हो गया कर दो कर दो घुर्टा वेल्यू रखेंगे तो यू एवरेज इक्वल एम ओमेगा स्क्वेर ए स्क्वेर बाई टी इंटीग्रल जीरो से टी इस पूरे साइन स्क्वेर ओमेगा टी की जगह के आएगा बाई टू इंटू में डी टी किसका काम नहीं है तू का कुछी काम नहीं है तू का काम नहीं है तो वो कहां चला जाएगा बाहर तो एम ओमेगा स्क्वेर ए स्क्वेर बाई पोर टी अंदर बचा वन माइनस कॉस तू ओमेगा टी बाई तू इंटू डी टी ठीक अब एक बार बन के साथ एक बार कॉस तू ओमेगा टी ये साथ एक इंटीग्रेशन जीरो से टी इंटू डी टी वन का हो गया माइनस इंटीग्रेशन जीरो से टी कॉस तू ओमेगा टी इंटू डी टी कोई प्रोब्लम इसका इंटीग्रेशन टी लिमिट जीरो से टी इसका अभी अभी पिसले डेरिवेशन में सीखा आपने साइन टू ओमेगा टी बाई टू ओमेगा ठीक है भई इस स्मॉल टी को कौन दे प्लेस करेगा तो यू एवरेज इक्वल एम ओमेगा स्क्वेर ए स्क्वेर बाई प्रोटी बोलियो पहले अपर फिल लोग माइगा अब यहाँ स्मॉल टी की जगे कैपिटल टी साइन 2 ओमेगा कैपिटल टी बाई 2 ओमेगा माइनस साइन जीरो बाई 2 ओमेगा ठीक है यू एवरेज इक्वल एम ओमेगा स्क्वेर ए स्क्वेर बाई 40 यहाँ क्या आ गया माइन इसको एंगिल में चेंज करेंगे साइन 2 इंटू 2 पाई बाई टी इंटू टी अपॉन 2 ओमेगा माइनस साइन जीरो जीरो पूरा जीरो यहाँ टी से टी कैंसल साइन के जितने भी इविन एंगिल होते हैं सब जीरो होते हैं तो यह भी जीरो क्या बच्चा इंटू में क्या बच्चा खाली 3 से टी ठीक तो काईदे से तो अपना अंसर क्या आ गया यू एवरेज रहेज गभी जीरो पूरदे से टीक यू एवरेज आ बच्चा ऑमेगा स्कुएर एस्क्वेर बच्चा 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 पूसलिया याथा कि show that average potential energy is half of total energy in a section तो ये कैसे प्रूव होगा कि potential energy average potential energy half है total energy ये एवरेज इक्वल half m omega square a square by 2 कैसे लिख सकते हैं इसे ये पूरा काय का फॉर्मूला है total energy का तो ये एवरेज क्या हो जाएगा half of total energy अगर इतना आता है तो ये काम और करना होगा तो कुल मिला के SHM में एवरेज काइनेटिक एनर्जी और एवरेज पोटेंशल एनर्जी दोनों ही मोस्ट इंपॉर्टेंट डेरिवेशन है ठीक है कर लीजिए जी इससाब से एवरेज पोटेंशल एनर्जी और एवरेज काइनेटिक एनर्जी हमेशा इसकॉल होती है यहाँ यह जी दो देखने ही रहा है यहाँ देखेंगे हाँ बुलिए प्लाव हाँ बुलिए प्लाव बुलिए बुलिए प्लाव